Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 12th of November 2023. तो गाइस आज है तारीख 12 नवंबर 2023 और है संडे। देखेंगे आज के important news and editorial discussion को। लेकिन लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पे बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है लेक टीटी काका को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2012 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, कंसीडर द फॉलोइंग. दोस्तों यहाँ पे चार अलग अलग एनिमल्स के नेम आपको दिए गए हैं। सबसे पहला ब्लैक नेक्ड क्रेन, दूसरा है चीता, तीसरा फ्लाइंग स्क्वेरल और चौथा स्नो लेपर्ड। इन चारों में से कौन कौन से एनिमल्स हैं जो कि नेचुरली भारत में पाए जाते हैं, ये आपने बताना है। नीचे आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, option number A one two and three only, option number B one three and four only, option number C two and four only, या ऑप्शन नंबर डी चारों के चारों नेचुरली इंडिया में पाए जाते हैं। पता है यहाँ पर ना एक छोटा सा लॉजिक लग सकता है और उस लॉजिक के बेसिस पर यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। यहाँ पर आप लोग इन एनिमल्स के नेम देखो और एक छोटा सा लॉजिक लगाकर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। तो इसका आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों अभी एक देश बहुत ही ज़्यादा चर्चा में है क्योंकि वहाँ के हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। हुआ क्या है और बात हम किस देश की कर रहे हैं, हम बात करें आइसलैंड की। तो आइसलैंड जो है दोस्तों यहाँ पे स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी गई है क्योंकि कल के दिन 14 घंटे के अंदर अंदर 800 से ज़्यादा भूकंप वहाँ पर देखने को मिले। आप इमेजिन करो 14 आवर्स के अंदर 800 से ज़्यादा भूकंप, अर्थक्वेक्स आए हैं। इमरजेंसी लगा दी गई है, ज्वालामुखी फट रहे हैं और बाकी सारे ज्वालामुखी फटने का भी डर है। बाकी सारे ज्वालामुखी मतलब क्योंकि दोस्तों ये जो आइसलैंड देश है ना, इस देश में टोटल 33 कितने 33 एक्टिव वॉल्केनोज, एक्टिव वॉल्केनोज जो कि यहाँ पर विस्फोट होते रहते हैं।
तो इस वजह से यहाँ पर बहुत जो सिनेरियो है इस कंट्री का पूरी तरह से ख़राब हो चुका है। ये आप देख पाओगे डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स आज के समय पर कवर हो रहे हैं, ठीक है। The Hindu ने भी यहाँ पर इवन अभी सात घंटे पहले आर्टिकल पब्लिश किया है कि Iceland declares state of emergency after series of powerful earthquakes. इसी प्रकार से बिजनेस टुडे हुआ और भी वेरियस न्यूज़ आर्टिकल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग मैप में देखते हैं आखिरकार ये कंट्री एग्जैक्टली कहाँ पर है लोकेटेड। तो आपको ये देखने को मिल जाता है, यहाँ पर एशिया हो गया अपना, ये हो गया हमारा यूरोप। यूरोप से पीछे जाओगे तो इधर आपको आइसलैंड देखने को मिल जाता है। ऊपर हो गया ग्रीनलैंड और इधर यहाँ पर यूरोप। इनके बीच में आपको ये आइसलैंड, ये छोटा सा आइलैंड कंट्री आपको दिख रहा होगा दोस्तों, ठीक है। इसको हम थोड़ा और जूम करके देखें तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको ये आइसलैंड नज़र आएगा। तो दोस्तों ये जो आपको छोटा सा ये आइलैंड दिख रहा है ना, यही है आइसलैंड। जो हमारा अटलांटिक ओशन है, इस ओशन में ये पूरा आइलैंड स्थित है। और इसके कुछ अपने आप में स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं। वो स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं वो भी अभी आपको मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। तो दोस्तों इसी देश में पिछले चौदह घंटों में 800 भूकंप के झटके महसूस किए गए। इनमें जो सबसे बड़ा झटका था वो 5.2 मैग्नीट्यूड का था, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा हो गया। और अधिकारियों के मुताबिक बात की जा रही है कि धरती के नीचे जितनी भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनकी वजह से ज्वालामुखी फटने का भी डर है और कुछ ज्वालामुखी ऑलरेडी विस्फोट हो चुके हैं। इसी बीच में जो नेशनल पुलिस है, वहाँ की नेशनल पुलिस चीफ हैं, इन्होंने वहाँ पर इमरजेंसी को घोषित कर दिया है। वहीं पर अगर आप देखोगे तो जो लोकल अथॉरिटीज़ है जो इस पर्टिकुलर कंट्री में काम कर रही हैं, उनका कहना यहाँ पर यह है कि आइसलैंड कुछ दिनों के अंदर अंदर बहुत सारी दिक्कतों से गुजरने वाला है। एक अनुमान लगाया जा रहा है कि कुछ दिनों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नीट्यूड वाले भूकंप भी आ सकते हैं। आइलैंड का जो मेट ऑफिस है इसके मुताबिक अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे अक्टूबर से, अभी दोस्तों जो अक्टूबर का महीना ख़त्म हुआ है, ठीक है, यानी पिछले महीने की बात कर रहे हैं, तो अक्टूबर और अभी यहाँ पर नवंबर हो गया, तो दो महीनों के अंदर अंदर चौबीस हज़ार से ज़्यादा भूकंप के झटके आ चुके हैं। आप इमेजिन करो ट्वेंटी फोर थाउजेंड से ज़्यादा भूकंप पिछले दो महीने में हमने यहाँ पर देखा है। और ज़्यादातर जो भूकंप के झटके हैं ना वो आते भी रात में हैं, बारह से लेकर दो बजे तक ये टाइम पीरियड के अंदर में ज़्यादा से ज़्यादा झटके महसूस किए जाते हैं। एक न्यूज़ एजेंसी है ए एफ पी, इन्होंने यहाँ पर शनिवार को ये बताया, नहीं कल के दिन की बात है, इन्होंने ये बताया कि जो पूरा शहर है, शहर में रहने वाले जो हज़ारों लोग थे, ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है यहाँ की, लेकिन जितने भी लोग रह रहे थे वो सबको खाली करवा दिया गया है, वहाँ से इवैक्यूएट कर लिया गया है। ऑपरेशंस यहाँ पे चलाए जा रहे हैं, रेस्क्यू ऑपरेशंस चलाए जा रहे हैं। और इस आइलैंड में खतरनाक बात यह भी है कि थर्टी थ्री तैंतीस एक्टिव वॉल्केनोज़ हैं, जो कि पूरे यूरोप में सबसे ज़्यादा वॉल्केनो इसी पर्टिकुलर आइलैंड पर स्थित हैं, ठीक है। और इतना ही नहीं दोस्तों, इसमें एक और ख़ास चीज़ यह है कि जो ये आइलैंड नाम का आपको आइसलैंड नाम का ये जो कंट्री है ना, ये मिड अटलांटिक रिज तक बसा हुआ है। मतलब ये आइलैंड, इसका लोकेशन ही ऐसा है, इसका लोकेशन, जोग्राफिकल लोकेशन ऐसा है कि यहाँ पर भूकंप आते रहते हैं।
पता है लोकेशन कहाँ है? देखो जो हमारा अटलांटिक ओशन है, अटलांटिक समुद्र के अंदर अंदर जाओगे गहराई में, जो समुद्र का तल होता है, है ना, तो वहाँ पे ना रिज बनी हुई होती है कहीं कहीं पर, क्योंकि आपको पता होगा कि हमारे पृथ्वी के नीचे प्लेट्स हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स। वो टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में तैर रही हैं, तैरते तैरते टकराती भी हैं एक दूसरे से, जिसकी वजह से अर्थक्वेक होता भी है, यानी कि भूकंप हमको देखने को मिलता है। तो जो आइसलैंड नाम का ये आइलैंड है जो अभी आपने देखा था, ये पता है समुद्र में ऐसे भाग पर स्थित है कि उस पर्टिकुलर पोर्शन पर समुद्र के नीचे जाओगे तो समुद्र का जो तल है उन दो तलों में एक दरार देखने को मिल जाती है। समुद्र के बीच में एक दरार देखने को मिल जाती है, दो अलग अलग प्लेट्स हैं वो, उसके बीच ऊपर यहाँ पर समुद्र बना समुद्र बना हुआ है। तो इसी दरार की वजह से यहाँ पर ज़्यादातर भूकंप आते रहते हैं, क्योंकि वो दोस्तों जो प्लेट्स हैं ना वो हमेशा यहाँ पर शेक होती रहती हैं, वो प्लेट्स मूव करती रहती हैं, आपस में टकराती भी हैं। तो भूकंप ऐसी तो आता है, आपको पता है ना, पहले भी आपको पढ़ा रखा है। चलो मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग जान लो भूकंप आता कैसे है। हमारी धरती की जो सतह है वो अगर आप देखोगे तो मुख्य तौर पर सात बड़ी और कई छोटी छोटी टेक्टोनिक प्लेट से मिलकर बनी हुई है, है ना। काफ़ी सारी जो छोटी छोटी प्लेट्स हैं उनसे मिलकर यहाँ पे पूरा का पूरा जो पृथ्वी है ये बना हुआ है। और जो ये प्लेट्स हैं ये लगातार तैरती रहती हैं और कई बार आपस में टकरा जाती हैं। टकराने से कई बार प्लेट्स के जो कोने होते हैं वो यहाँ पर मुड़ जाते हैं। ज़्यादा दबाव पड़ने पर ये प्लेट्स टूटने भी लगती हैं और ऐसे में जो नीचे एनर्जी रिलीज़ होती है, जो ऊर्जा बनती है, वो ऊर्जा तुरंत बाहर की ओर निकलना शुरू होती है। और वो जो एनर्जी निकलती है ना बाहर की ओर, उसी को हम लोग भूकंप बोलते हैं। उसी के बाद यहाँ पर यह भूकंप आता है, उससे काफ़ी बड़ा डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाता है, ऊपर की जो सारी चीज़ें वो हिलने लगती हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर एक काम और करना है, आइसलैंड जो है इसको भी अच्छे से मैप में देखना है। फटाफट जाओ मैप में, बहुत अच्छे से देखो, मैप में देखना गया इसके आसपास की नेबर कंट्रीज़, आसपास स्ट्रेट तो नहीं है, कोई छोटे मोटे ओशंस, ठीक है। इन सब चीज़ों को अच्छे से देखने के बाद में नीचे कमेंट सेक्शन में सारी डिटेलिंग्स आपने लिखनी है। ठीक है, आगे आते हैं। आगे बढ़ने से पहले शुभ दीपावली सभी लोगों को, अपना जो फेस्टिवल है उसको सेलिब्रेट करो। काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे यार प्रिपरेशन कर रहे हैं, काफ़ी सारे लोग दिल्ली में होंगे जो घर जा भी नहीं रहे होंगे, है ना, और काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स घर जा चले गए होंगे। जाना चाहिए यार, अब अपना फेस्टिवल है, ऑब्वियस ही बात है, पूरे साल अपने प्रिपरेशन करनी है। दो दिन की बात है, दो दिन आप एंजॉयमेंट करो, उसके बाद यहाँ पर वापस से प्रिपरेशन पर आ सकते हो। सेक्रीफाइस करना होता है, बट इतना भी सेक्रीफाइस ना करो कि जो ये फैमिली है वो भी यहाँ पर दुखी रहे, आपके बिना यहाँ पर फेस्टिवल सेलिब्रेट नहीं हो पाएगा। ये मैं अपनी स्टोरी बता रहा हूँ आपको। 2019 में मेरा भी यहाँ पे जब प्री नहीं हुआ था, मैं प्रिपरेशन कर रहा था, तो यार उस ईयर ना मैं दिल्ली से घर नहीं गया अपने। अब वो दिवाली भी आई, दिवाली भी घर नहीं गया मैं, तो फिर बाद में बहुत रिग्रेट फील हुआ यार कि चले जाना चाहिए था यार, थोड़े दिन की तो बात थी। यह है कि मतलब एक होता है ना यार, बहुत ज़्यादा मतलब करीबन से एग्ज़ाम निकलने से रह गया, तो वो रही यार कि चलो अब की बार नेक्स्ट ईयर तैयारी करेंगे, उसके लिए लग जाएंगे, हर चीज़ छोड़ देंगे, बस खाली पढ़ाई पढ़ाई और पढ़ाई। इस तरीके की जो चीज़ें हैं होनी चाहिए लाइफ में, बट यार कभी कभी ना जो एन्जॉयमेंट है वो भी ज़रूरी है। अपने जो फेस्टिवल्स आ रहे हैं उसको सेलिब्रेट करना भी ज़रूरी है।
क्योंकि फिर घर वाले यार दुखी रहेंगे, आपके बिना फेस्टिवल वो सेलिब्रेट अच्छे से कर ही नहीं पाएंगे। ऐसे ही मेरे साथ हुआ था। अब यार दिवाली का समय हो गया, मैं वहाँ पर हूँ, घर पे सब लोग हैं, फ़ोन पे बात हो रही है और फिर मम्मी रोने लगी। फिर उसके बाद यार बड़ा रिग्रेट फील हुआ, यार जाना चाहिए था, ठीक है। तो वही बोल रहा हूँ, फेस्टिवल सेलिब्रेट करो, थोड़ा बहुत टाइम निकालना पढ़ने का अगर मिलता है तो, वरना फिर कल फिर से पूरी एनर्जी के साथ में स्टार्ट हो जाना। ऑब्वियस ही बात है, सेक्रीफाइस ज़रूरी है बट सेलिब्रेशन भी ज़रूरी है, थोड़ा एंजॉयमेंट लाइफ के अंदर में चाहिए, थोड़ा फ्रेश हो जाओगे, फ्रेश फील करोगे। और याद रखना, जो ज़िंदगी है वो बहुत बड़ी है और UPSC आपकी लाइफ नहीं है, आपकी लाइफ का एक छोटा सा हिस्सा है। इसलिए बोल रहा हूँ, काफ़ी लोग बिल्कुल पागल हो चुके हैं प्रिपरेशन के पीछे। ऐसा मेरा भी हाल था, है ना भाई, अब की बार तो यहाँ पे करना ही है। ऐसा होना भी चाहिए, एक मोटिवेशन भी होना चाहिए कि हाँ भाई मुझे निकालना है, सब कुछ सेटल करना है। बट ये भी ध्यान रखना कि उसके लिए मैं मतलब ऐसी चीज़ें कर रहा हूँ कि मतलब जो लाइफ है, अपनी जो ज़िंदगी है, उसकी कोई वैल्यू नहीं रखी है, जो उसके बारे में कुछ सोचा ही नहीं है। तो ऐसा आप लोगों ने यहाँ पर नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि UPSC बस खाली यहाँ पर हमारी लाइफ का एक पार्ट है। इस तरीके से सोच कर आप प्रिपरेशन करोगे, अपने आप को स्ट्रेस में नहीं डालोगे। बिना स्ट्रेस के जो प्रिपरेशन होती है ना, वो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, समझ गए। मतलब उसका एक आउटपुट निकल कर आता है, लेकिन जितना आप स्ट्रेस लोगे उतना ज़्यादा यहाँ पर जैसा आपका परफॉर्मेंस होना चाहिए था उससे काफ़ी ज़्यादा अंडर परफॉर्म आप करते हुए नजर आओगे, समझ गए। चलिए, काफ़ी बातें हो गई हैं, फिलहाल आते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल पर। जो अगला आर्टिकल है वो भी हमारा एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों में यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है इस टॉपिक को लेकर। फिलहाल बात यहाँ पर यह है कि देखो, इंडिया में ना जो ड्रग्स होती हैं उन ड्रग्स की काफ़ी ज़्यादा तस्करी होती है। छुप छुपा के ड्रग्स यहाँ पर इंडिया में लेकर आई जाती हैं। कहाँ से आती है? मिज़ोरम से आती है, ठीक है, मणिपुर से आती है। मतलब मिज़ोरम और मणिपुर में एंट्री होती है इनकी। आती कहाँ से? म्यांमार से। म्यांमार जो कि हमारा पड़ोसी देश है। तो दोस्तों उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। जो इंडियन स्मगलर्स हैं उनके काफ़ी सारे लोकल कॉन्टैक्ट्स हैं बॉर्डर पर, इस पार भी उस पार भी, यानी इंडिया में इन पर्टिकुलर स्टेट्स में, मणिपुर मिजोरम में और दूसरी तरफ म्यांमार में। तो ये जो आपस में लोग हैं, लोकल एरिया के लोग हैं, इनका जो कॉन्टैक्ट है, इनका जो रिलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत आपको देखने को मिलेंगे। अलग अलग रूट यहाँ पर ये लोग तैयार करते रहते हैं इन प्रकार के जो ड्रग्स हैं इनकी तस्करी कर तस्करी करने के लिए। तो ये जो नारकोटिक सब्सटेंस है दोस्तों, यहाँ पर इसकी तस्करी काफ़ी ज़्यादा हुई है पिछले कुछ समय पर। असम में भी यहाँ पर ये ड्रग्स भेज दिए जाते हैं बाहर से। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जो वहाँ की स्टेट पुलिस है, जो राज्य पुलिस है, उन्होंने कई बार ना बड़े बड़े पैकेट्स पकड़े भी। यहाँ भी रिसेंटली यहाँ पर एक बहुत बड़ा पैकेट पकड़ा था जहाँ पे दस किलोग्राम दस किलोग्राम यहाँ पर कुछ गोलियाँ वगैरह थी, पिल्स थी जो ड्रग्स के लिए यहाँ पर यूज़ की जाती हैं। प्लस यहाँ पर हेरोइन वगैरह भी था उसके अंदर में। अगेन वो भी एक ड्रग्स वाला सब्सटेंस आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है। और इतना ही नहीं दोस्तों, ये जो ड्रग ट्रैफिकिंग है ये तेज़ी से बढ़ी भी है पिछले कुछ समय पर। इवन यहाँ पर एक बड़ा डेटा बताया जा रहा है। बड़ा डेटा आप ये देखो, मतलब मैं आपको साल 2023 की अगर सारी सिनेरियो बताऊँ तो साल 2023 में जनवरी से लेकर अक्टूबर, अभी तो हम नवंबर में चल रहे हैं फिलहाल, तो जनवरी से अक्टूबर तक यानी पिछले महीने तक अगर आप देखोगे तो असम राइफल्स ने लगभग 18 जो हथियार हैं इनको जब्त किया। प्लस अगेन जो कॉन्ट्राबैंड आइटम्स होते हैं चौहत्तर करोड़ रुपए के वो जब्त करे। साथ ही साथ में जो ड्रग्स हैं वो लगभग आप इमेजिन करो 911 करोड़ रुपए के जो ड्रग्स हैं वो भी यहाँ पर जब्त करे गए हैं। और इनमें 131 इंडियंस और साथ ही साथ में 58 म्यांमार के जो लोग हैं इनको पकड़ा गया है। तो म्यांमार के माध्यम से काफ़ी सारी जो ड्रग्स हैं अपने लोकल कॉन्टैक्ट्स के माध्यम से इंडिया में सेंड कर दी जाती है मिजोरम मणिपुर में, और फिर मिजोरम मणिपुर से सीधा यहाँ पर फिर पूरे इंडिया के अंदर वो जो ड्रग्स हैं वो फैलने लगती हैं। समझ गए? तो इस तरीके से यहाँ पे जो ड्रग्स की तस्करी है वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है। पिछले कुछ समय पर आपको पता है मणिपुर में काफ़ी ज़्यादा क्लैश हुए हैं। हमारे मई से मणिपुर के अंदर में काफ़ी बवाल हुए हैं, है ना। इस चक्कर में वहाँ पे क्लैश की वजह से जो सिक्योरिटी है वो भी इतनी ज़्यादा सख्त नहीं रही है बॉर्डर्स पर जितनी ज़्यादा रह, रहती थी पहले। और इन क्लैशेस में लोग सब इन क्लैशेस को निपटाने में लगे रहे और इस बीच यहाँ पे ड्रग्स की तस्करी भी काफ़ी ज़्यादा हुई और बीच में हुई। और कई बार क्या हुआ, जब क्लैशेस ज़्यादा बढ़ गए थे तो मणिपुर से यहाँ पर ये कोई भी तस्करी नहीं हो रही थी, एक नया रास्ता लोगों ने ढूंढ लिया। तो जो ड्रग स्मगलर्स हैं वो एक नया रास्ता ढूंढ चुके हैं। अब वो मणिपुर से नहीं, अब वो मिजोरम से भी यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पहले तो मणिपुर से सीधा तस्करी कर रहे थे, मणिपुर में क्लैश हुए, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो गई, है ना। तो उस चक्कर में उन्होंने क्या कर दिया, मिजोरम से अपना रास्ता चुन लिया, मिजोरम से सीधा नया रूट बना दिया और वहाँ से ड्रग्स को भेज रहे हैं इंडिया में। तो इस तरीके से यहाँ पे दोस्तों ये तस्करी या स्मगलिंग करवाई जाती है, समझ गए। तो इंडिया में क्या हालात हैं उसको लेकर एक आर्टिकल है। अब ये आर्टिकल दोस्तों एग्जामिनेशन में आपसे नहीं पूछा जाएगा। आर्टिकल में अगर आपसे कुछ पूछा गया तो इसका बैकग्राउंड डेटा पूछा जाएगा। उस बैकग्राउंड डेटा में आपको पता होना चाहिए आखिरकार ड्रग्स और प्लस इंडिया दोनों के बीच में क्या रिलेशंस है और ड्रग्स को लेकर भारत में एग्जैक्ट समय पर स्थिति है क्या। आओ मैं आपको यहाँ पर इसके बारे में समझाता हूँ। दोस्तों इंडिया में जो ड्रग एडिक्शन है ये नौजवानों के अंदर में पिछले कुछ सालों में तेज़ी से बढ़ा है, क्योंकि इंडिया एक सैंडविच वाले सिचुएशन में फंस चुका है। सैंडविच वाला सिचुएशन क्या होता है, आओ मैं आपको एक फ़ोटो दिखाता हूँ जिससे आपको क्लियर होगा। दोस्तों अगर आप लोकेशन वाइज देखोगे ना तो इंडिया ऐसी जगह पर लोकेटेड है जिसके आसपास दो बड़े बड़े ग्रुप्स आते हैं, ठीक है। ये आप देख पाओगे, ये वाला जो ग्रुप कहलाता है ना गोल्डन ट्रायंगल है। गोल्डन ट्रायंगल में कितने देश हैं हमारे? चार देश हैं। एक तो आपको बर्मा यानी म्यांमार देखने को मिलेगा, जिसकी बात हम कर रहे थे, म्यांमार से सीधा इस तरीके से इंडिया में ड्रग्स की तस्करी की जाती है। म्यांमार के बाद में थाईलैंड है, देन उसके बाद में लाओस एंड देन उसके बाद में वियतनाम है। तो ये चार कंट्रीज़ दोस्तों आपको नजर आएंगी इस वाले साइड पर, भारत के इस साइड पर ये चार देश हैं। और इधर की साइड पे यानी कि अब इंडिया से इधर देख पाओगे राइट हैंड साइड पर, सॉरी लेफ्ट हैंड साइड पर, तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा पाकिस्तान हो गया, पाकिस्तान के साथ साथ यहाँ पर ऊपर ईरान हो गया, और फिर सॉरी ऊपर ही अफगानिस्तान हो गया, और इधर यहाँ पर ईरान हो गया। ये तीन देश हैं। तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान, ठीक। इधर बर्मा यानी म्यांमार, बर्मा यानी म्यांमार की बात करें, म्यांमार, थाईलैंड, लाओस और वियतनाम, ये हो गया एम टी एल वी और इधर पी ए आई, तो दोस्तों ये जो कंट्रीज़ हैं, चार ये हो गई और तीन वो हो गई, यानी कि हमारी टोटल ये सेवन कंट्रीज़ हैं। इन सेवन कंट्रीज़ के बीच में इंडिया आ जाता है। ठीक है दोस्तों, ये जो चार कंट्रीज़ हैं ना, म्यांमार, थाईलैंड, लाओस और वियतनाम, इन चार देशों के ग्रुप को क्या बोलते हैं? इन चार देशों के ग्रुप को बोलते हैं गोल्डन ट्रायंगल। ठीक है, ये आप देख पा रहे होंगे क्या बोलते हैं, गोल्डन ट्रायंगल। और जो इधर तीन देश हैं, इन तीन देशों के ग्रुप को बोलते हैं गोल्डन क्रीसेंट। क्या बोलते हैं? Golden crescent. तो गोल्डन क्रेसेंट और गोल्डन ट्रायंगल के बीच में भारत फंस जाता है। अब ये आखिरकार ये देश का हम इतना बड़ा रोल क्यों दिखा रहे हैं? तो अब दोस्तों इस बात को समझो, ये वो कंट्रीज़ है जहाँ पर सबसे ज़्यादा जो अफीम वगैरह होती है, है ना, इनका प्रोडक्शन होता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन ड्रग्स का इन्हीं देशों में होता है। अब इंडिया बीच में आ जाता है तो ऑब्वियस सी बात है, प्रोडक्शन हो रहा है तो सीधा यहाँ पर ये लोग इधर से उधर तस्करी भी करते हैं, इसकी स्मगलिंग भी करते हैं और इंडिया के अंदर यहाँ पर ये स्मगल होता है। इवन यहाँ पर एक रिपोर्ट आई है magnitude of substance use in India करके। इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया है All India Institute of Medical Science यानी एम्स ने। और इस रिपोर्ट में यह बताया कि इंडिया में अल्कोहल ये सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला सब्सटेंस बन चुका है। इंडिया में लगभग पाँच करोड़ के आसपास जो इंडियंस है वो यहाँ पर कैनाबीज़ का, ओपियोइड्स का, अफीम का, भांग का यूज़ कर रहे हैं अलग अलग तरीके से, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। एक एस्टिमेशन यहाँ पर यह बताया गया है कि लगभग 8.5 लाख ऐसे लोग हैं जो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं ड्रग्स को अपने बॉडी में इंजेक्ट कर रहे हैं। बहुत सारे केसेस यहाँ पर निकल कर आए हैं और सबसे ज़्यादा केसेस जो ड्रग्स के निकल कर आए हैं, इन ड्रग्स तस्करी में जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन, योगदान नज़र नज़र आया है काफ़ी सारे स्टेट्स का, उन स्टेट्स में से है पंजाब, असम, दिल्ली, हरियाणा, मणिपुर, मिजोरम, सिक्किम, उत्तर प्रदेश। ये सारे स्टेट्स दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल पाएंगे जहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर ड्रग्स का यूज़ हो रहा है। समझ गए? ज़्यादा से ज़्यादा जो बच्चे हैं वो आज के समय पर अल्कोहल कंज्यूम कंजम्पशन की तरफ बढ़ रहे हैं। बच्चे अल्कोहल के प्रति एडिक्ट हो रहे हैं, स्पेशली पंजाब में आप देख पाओगे, वेस्ट बंगाल में देख पाओगे, उत्तर प्रदेश में देख पाओगे। अब सवाल यहाँ पर यह है कि जो ये ड्रग अब्यूज़ है इतना तेज़ी से बढ़ा, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा? इसके बहुत सारे नुकसान हैं दोस्तों। अगर यहाँ पर एक इंसान इस तरीके के नशे करना शुरू करेगा तो इससे अनइंटेंशनल इंजरीज हो सकती है, कहीं पर गिर फिर सकता है, चोट लग सकती है, सर में चोट लग सकती है, एक्सीडेंट हो सकता है, डोमेस्टिक वायलेंस के इंसिडेंट्स इंक्रीज होंगे, घर पे आके मारपीट करेगा वो अपनी वाइफ के साथ में, उस मेडिकल प्रॉब्लम्स हो सकती है, डेथ तक यहाँ पर एक इंसान की हो सकती है। सबसे बड़ी चीज़ यही है, ड्रग अब्यूज़ का सबसे बड़ा इंपैक्ट यही है। प्लस वो पर्सन जो कमा सकता था उसका जो पोटेंशियल है वो पोटेंशियल ख़त्म हो जाता है। रिलेशनशिप्स यहाँ पर ख़राब होने लगते हैं, है ना, घर पर डोमेस्टिक वायलेंस इंक्रीज होगा, फिर यहाँ पर उस वाइफ के जो फैमिली मेम्बर्स होंगे वो आएंगे, रिलेशंस पूरी तरह से ख़राब होंगे, इमोशनल सोशल प्रॉब्लम्स लाइफ में स्टार्ट होने लगती है, फाइनेंशियल बर्डन यहाँ पर इंक्रीज होने लगता है, बड़ी बड़ी बीमारियाँ हेपेटाइटिस बी, सी, ट्यूबरक्लोसिस जैसी बीमारियाँ यहाँ पे बढ़ने लगती हैं। प्लस यहाँ पे हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा जो डैमेजेस है वो हमको देखने को मिलते हैं। फिर एक इंसान पूरी तरह से जो ये ड्रग्स हैं, जो ये नशे हैं ना, इसी के ऊपर निर्भर हो जाता है, इसके बिना फिर उसका काम चलता नहीं है।
ठीक है, होपलेसनेस अपने आप को फील करने लगेगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप इतना कह सकते हो कि जब वो बहुत ही ज़्यादा ड्रग्स के प्रति एडिक्ट हो जाएगा ना, तो वो किसी का मर्डर भी कर सकता है ड्रग्स के लिए। इतना ज़्यादा यहाँ पे ख़तरनाक एडिक्शन होता है इन सब चीज़ों का। तो दोस्तों यहाँ पर ये यहाँ पर बताया जाता है कि भाई ये जो ड्रग्स है इसके इम्पैक्ट क्या क्या हैं। सवाल यहाँ पर यह है कि जब इम्पैक्ट है तो हम इसको ख़त्म क्यों नहीं कर पा रहे। दोस्तों ये जो ड्रग्स की तस्करी हो रही है या जितनी तेज़ी से इंडिया में बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, इसको ना हम टैकल क्यों नहीं कर पा रहे? इसके पीछे के कई सारे चैलेंजेस हैं। अब वो चैलेंजेस क्या क्या हैं? सबसे पहला चैलेंज है हमारा, पहली बात जो ड्रग्स है वो लीगली अवेलेबल भी है इंडिया में, ये सही बात भी है यार, बैन करना तो प्रॉपर बैन कर दो। बट यहाँ पे जैसे आप देख पाओगे तंबाकू, तंबाकू भी यहाँ पर एक इंसान के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। एक नॉर्मल पर्सन यहाँ पे तंबाकू को अगर चबा भी ले तो उसको नशा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो लोग खा रहे हैं, जो एडिक्ट हैं, उनको हैबिट हो चुकी है, उनके लिए वो कुछ भी नहीं है। बट वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उसको भी एज अ ड्रग कंजम्पशन चल रहा है, बच्चे यहाँ पर उसके साथ में एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और वो चीज़ें दुकान पे जाओगे आराम से खरीद सकते हो, कोई रोक टोक है नहीं, रोक टोक है। सबसे पहली प्रॉब्लम यही है, सबसे बड़ा चैलेंज यही है जिसकी चक्कर में हम ड्रग्स के इस बढ़ते हुए पूरे के पूरे कह सकते हो सिनेरियो को नहीं रोक पा रहे हैं। दूसरा जो प्रॉब्लम है वो है lack of availability of rehabilitation centres. भाई यहाँ पर जो रिहैबिलिटेशन सेंटर होता है जहाँ पर एक इंसान को सुधारा जा सकता है, जिसको हम डी एडिक्शन सेंटर्स बोलते हैं, ये हैं तो इंडिया में लेकिन बहुत कम है। तो इस चक्कर में प्रॉपर ट्रीटमेंट और थेरेपी लोगों की हो नहीं पाती है। तीसरा जो है स्मगलिंग ऑफ ड्रग्स। ड्रग्स की स्मगलिंग पंजाब, असम, उत्तर प्रदेश में बहुत ही ज़्यादा होती है, ये भी आपने ध्यान में रखना है। प्लस सरकार ने कई प्रकार के जो इनिशिएटिव्स हैं वो स्टार्ट करे ड्रग एडिक्शन से लड़ने के लिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे नार्को कोऑर्डिनेशन सेंटर को यहाँ पर स्टार्ट किया गया नवंबर 2016 में। उसके अलावा नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने कई प्रकार के जो फंड्स हैं वो यहाँ पे प्रोवाइड करवाए। एक नया सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया है जो कि एक कंप्लीट डेटाबेस तैयार करेगा कि भाई ड्रग्स से संबंधित कितने अपराध हुए हैं और अपराध अपराधी कौन कौन है, उनका डेटा इकट्ठा किया जाएगा। इवन हमारे पास में एक प्रॉपर एक्ट भी है जिसको हम लोग एनडीपीएस एक्ट का नाम देते हैं, यानी narcotics drugs and psychotropic substances act 1958 का, 1985 का वो एक्ट है। ये एक्ट सीधा सीधा यहाँ पर रोक लगाता है। भाई यहाँ पर ये एक्ट क्या बोलता है, ये ना एक पर्सन को ड्रग्स का production, selling, purchasing, transporting, storing, consuming हर तरीके से रोकता है कि भाई यहाँ पर आप इनका ना यूज़ कर सकते हो, ना खरीद सकते हो, बेच सकते हो, स्टोर कर सकते हो, बना सकते हो, कोई काम नहीं कर सकते। और ये जो एनडीपीएस एक्ट है इसमें कई बार बदलाव भी कर दिए गए हैं जब से ये आया है। 1985 में आया था, फिर उसका 1988 में, 2001 में, 2014 में कई बार यहाँ पर इसके अंदर ढेर सारे जो चेंजेस हैं वो भी यहाँ पर करे गए हैं। आई होप आपको यहाँ पर क्लैरिटी मिल चुकी होगी। अगला आर्टिकल इंपॉर्टेंट होने वाला है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना है तो आपके पास में एक बढ़िया चांस है इसको ज्वाइन करने का। और इस पेड ग्रुप में आपको क्या प्रोवाइड करवाया जाता है, डेली करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे अभी हमने ड्रग्स वाला आर्टिकल डिस्कस किया, वो आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन आर्टिकल के पीछे का बैकग्राउंड डेटा वो इंपॉर्टेंट है। तो वो सारे रेडीमेड्स नोट नोट्स जो होते हैं दोस्तों, वो सब कुछ आपको एक पीडीएफ के फॉर्म में प्रोवाइड करवाया जाता है इस ग्रुप में, और वो पीडीएफ प्रिंटेबल फॉर्म का होता है।
चाहो तो आप लोग आराम से उसका प्रिंट आउट वगैरह निकाल सकते हो या फिर ऐसा सीधा रीड करके डिलीट वगैरह कर सकते हो, क्योंकि सारा का सारा कंटेंट इस ग्रुप में सिक्योर है। आप इसको कई बार डाउनलोड, डिलीट, हर तरीके से यहाँ पर इसको आप एनालाइज करके चला सकते हो, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर इस ग्रुप में ये जो कंटेंट आपको दिया जा रहा है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में, तो दोनों मीडियम के एस्पिरेंट्स के लिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। बाकी इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फ़ी पेमेंट है वो बहुत ही मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. आपने केवल चार सौ निन्यानवे खर्च करने हैं। और मैं ये बोलता हूँ कि जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप चार सौ निन्यानवे में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ मैं इंटरेस्टेड हूँ उस ग्रुप को ज्वाइन करने में, ठीक है। तो वहाँ पे आपको पेमेंट का प्रोसेस मिलेगा, लेकिन पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हो कि मुझे एग्जैक्टली क्या फ़ायदा यहाँ पर हो सकते हैं। उसके बाद जाकर यहाँ पे अपना आपको सेटिस्फाई करने के बाद में अपना ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो। इतना रुपया जो है ना आप इधर उधर कैसे भी खर्च कर देते हो, लेकिन यहाँ पर गारंटीड है आप ये इन्वेस्टमेंट करोगे कुछ ही दिनों में आपका ये मनी रिकवर हो जाएगा। जबकि यहाँ पे आपको एक्सेस जो है इसका लाइफ टाइम का मिलता है, या जब तक आपका सिलेक्शन हो जाए तब तक एक्सेस यहाँ पर आपको दिया गया है। बाकी दोस्तों एक बात जो मैं हमेशा बोलता हूँ यार, मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा पाँच हज़ार लाइक्स का, प्लीज़ आप लोग भी यहाँ पर सपोर्ट कर सकते हो। साथ ही साथ में चाहो तो आप लोग मेरे साथ में इंस्टाग्राम पर पर्सनली जुड़ सकते हो। इंस्टाग्राम पर जाओगे, वहाँ पर लिखोगे Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पर ऑलरेडी थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा फॉलोवर्स जुड़ चुके हैं। चलिए आते हैं अगले आर्टिकल पर। वैसे ही आर्टिकल हमने कई बार डिस्कस किया हुआ है, बट एक ओवरव्यू भी हम लोग ले लेंगे। आने वाले समय पर काफ़ी बड़े बड़े स्टेप्स उठाने वाली है उत्तराखंड की सरकार। तो दोस्तों यहाँ पर उत्तराखंड की सरकार ने प्लानिंग की है कि भाई हम एक स्पेशल असेंबली सेशन को यहाँ पर बैठाने वाले हैं और उस स्पेशल असेंबली सेशन के अंदर में यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर डिस्कशन होने वाला है। तो पॉसिबिलिटी है आने वाले समय पर जो ये दो मोस्ट अवेटेड बिल्स हैं, इनमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट बिल है यूनिफॉर्म सिविल कोड का लेकर, उसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाए, लागू कर दिया जाए। तो दोस्तों अभी तक आपको पता होगा यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर कुछ ऐसा डिसाइड नहीं किया गया था, बट अब डिसाइड हो सकता है। तो इसके लिए स्पेशल सेशन बैठाई जाएगी। स्पेशल सेशन कौन से तारीख को बैठाई जाएगी ये कोई जानकारी हमारे पास में नहीं है, बट इतना कंफर्म है स्पेशल सेशन जल्दी होने वाला है दीपावली की छुट्टियों के बाद में, ठीक है। साथ ही साथ में दोस्तों बोला जा रहा है ये जो, जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है ना, ये क्या है बेसिकली हमारा आ, समान नागरिक संहिता बोलते हैं शायद इसको हिंदी में। तो ये क्या है यूनिफॉर्म सिविल कोड, ज़रा इसको थोड़ा सा जान लेते हैं। यही आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और आने वाले समय पर यह लगातार न्यूज़ में रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसका ड्राफ्ट वगैरह सब कुछ रेडी है, इसको इम्प्लीमेंट करने की जो तैयारी है वो जल्दी ही की जा सकती है। समान नागरिक संहिता बहुत ज़्यादा चर्चाएं आने वाले समय पर होने वाली हैं। क्या होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, आओ मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ डिटेल से। यूनिफॉर्म सिविल कोड दोस्तों यहाँ पर एक प्रकार का ऐसा लॉ है या एक ऐसा कानून है हमारे पूरे देश के लिए जो कि सबको कॉमन तरीके से ट्रीट करेगा। वो कानून जो कि समान होगा सभी लोगों के लिए। सभी लोगों के लिए मतलब चाहे कितने भी रिलीजन हो, सारे रिलीजन के लोग, है ना, मैरिजेस उनकी, डाइवोर्स, इनहेरिटेंस, एडॉप्शन सब एक ही तरीके से होगा।
है ना। ये बात आपने यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, इसमें जो कानून होंगे वो हर एक रिलीजन के ऊपर में एप्लीकेबल होंगे, हर एक रिलीजन वाले को वो कानून फॉलो करने होंगे, सबके लिए एक ही कानून रखा जाएगा। ये बात हमारा संविधान के अंदर में आर्टिकल 44 भी बोलता है। आर्टिकल 44 भी जिक्र करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में। यूनिफॉर्म सिविल कोड आपको पता होना चाहिए डीपीएसपी है एक हमारा, directive principles of state policy में है, क्योंकि आर्टिकल 44 हमारा डीपीएसपी के अंदर ही आता है, डीपीएसपी के में ही हमारा आर्टिकल 44 है। समझ गए। अब दोस्तों यहाँ पे आगे आते हैं, यूनिफॉर्म कोड्स की स्थिति भारत में है क्या? क्या भारत में ऑलरेडी फॉलो है, ऑलरेडी लॉज हैं ये? देखो इंडिया में इस तरीके के लॉज आपको देखने को मिलेंगे नहीं। हाँ, कुछ कुछ जगह पर हैं, जैसे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सभी को एक ही तरह से डील करता है, civil procedure code, transfer of property act, partnership act, evidence act, ये सबको एक ही तरह से डील करते हैं। लेकिन इनमें भी कई सारे चेंजेस हो गए, अमेंडमेंट इतने सारे हो गए और इनको भी यहाँ पर कह सकते हो इस प्रकार के जो लॉज है सेकुलर लॉज में कन्वर्ट कर दिया गया। अब ये भी अलग अलग तरीके से काम करते हैं। तो बस यूनिफॉर्म सिविल कोड का मेन मकसद यहाँ पर यही है कि जितने भी रिलीजन के लोग हैं सभी लोगों के लिए एक सिंपल कानून लेकर आना, एक मेर का, यानी कि आप कह सकते हो एक समान कानून होना सभी लोगों के लिए, ठीक है। चाहे वो अलग अलग मैटर्स में है, उनके पर्सनल मैटर्स में, चाहे वो शादी हो एक ही तरीके से होगी सबकी, डाइवोर्स एक ही तरीके से होगा, इनहेरिटेंस, एडॉप्शन एक ही तरीके से यहाँ पर सब लोग कर सकते हैं। इन सब मैटर्स को लेकर जो लॉज होंगे वो सबके लिए कॉमन होने वाले हैं। समझ गए। अब आगे आते हैं। तो दोस्तों यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो ये ओरिजिन है, ये ओरिजिन हुआ कहाँ से? ये हुआ है अंग्रेज़ों के ज़माने से। अंग्रेज़ों ने यहाँ पर कहीं ना कहीं यूनिफॉर्म सिविल कोड की जो ये नींव है वो रख दी थी। उन्होंने भी यहाँ पर फोकस किया इंडिया में एक कोडिफिकेशन लाने के लिए, यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए, कई सारे लॉज को लेकर, क्राइम्स, एविडेंस, कॉन्ट्रैक्ट को लेकर यहाँ पर इन्होंने कहीं ना कहीं एक कॉमन चीज़ लाने की कोशिश की है। कई सारे मैटर्स में, क्राइम जैसे मैटर्स में यहाँ पर जो पर्सनल लॉज हैं हिंदूज़ के, मुस्लिम्स के, इन सभी लॉज को साइड में रख कर, इन लॉज को हटा दिया गया है, साइड में रख कर दोस्तों यहाँ पर फोकस किया गया यूनिफॉर्म लॉज के ऊपर में, एक समान कानून यहाँ पर अंग्रेज़ों ने बनाने की कोशिश की। समझ गए। तभी कि यहाँ पर चर्चाएं होती हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में। यूनिफॉर्म सिविल कोड की सबसे ज़्यादा चर्चा हुई थी, एक एक केस हो गया था सुप्रीम कोर्ट में, शाहबानो केस 1985 का। उसके बाद तो सबसे ज़्यादा चर्चाएं हुई, इवन सबसे ज़्यादा जो लाइट में आया यूनिफॉर्म सिविल कोड इस केस के बाद में आया है कि हमको इसको इंप्लीमेंट करना चाहिए। कभी आपको पढ़ाऊँगा शाहबानो केस में एग्जैक्टली हुआ क्या था, ठीक है। ऐसे यहाँ पर फिर उसका एक दूसरा केस भी आया था 1995 का, सरला मुदगल केस। इन सब जगह पर दोस्तों केवल और केवल यूनिफॉर्म सिविल कोड को पूरी तरह से लागू किया जाए, इन चीज़ों की मांग की गई थी। अब पता है लोग बढ़ चुके हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। आप में से भी कई लोग होंगे जो कि चाहते होंगे कि हाँ बिल्कुल यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, और कई लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो नहीं चाहते होंगे कि भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसको लेकर एक डिबेट यहाँ पर आराम से आप सेटअप कर सकते हो। तो मैं आपको बताता हूँ यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करने के जो इम्प्लीकेशंस होंगे हमारे पर्सनल लॉज के ऊपर वो क्या होंगे, यानी कि आप कह सकते हो कुछ फ़ायदे भी हो सकते हैं। अब जो इंटरनेट के ऊपर लोग फ़ायदे बता रहे हैं वो फ़ायदे क्या हैं? सबसे पहला फ़ायदा, भाई इस कोड से, इस यूसीसी को इंप्लीमेंट जब करेंगे ना तो इससे जो लॉज हैं वो सिंप्लीफाई हो जाएंगे। अभी क्या होता है, मान लो यहाँ पर कोई मैटर हो गया और वो मैटर उस कोर्ट के अंदर पहुँच गया। अब मान लो यहाँ पर अलग अलग रिलीजन के जो मैटर हैं उनको अलग अलग रिलीजन के कानून के हिसाब से यहाँ पर उसको देखना पड़ रहा है। लेकिन जब यहाँ पर सबके लिए एक ही कानून होगा तो सारे केसेस को एक ही कानून के माध्यम से हैंडल किया जाएगा, जिससे केसेस को हैंडल करना काफ़ी आसान होगा। लॉज के बीच में जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो कॉम्प्लेक्सिटी ख़त्म हो जाएगी, लॉज बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से यहाँ पर यूज़ किए जा सकेंगे दोस्तों, ठीक है। दूसरा यहाँ पर जो हमारा सेकुलरिज्म का जो आइडिया है इसका पालन हो सकेगा, क्योंकि आपको पता होगा सेकुलरिज्म या फिर जो सेकुलर है, सेकुलर मतलब आपको पता होगा जैसे इंडिया एक सेकुलर कंट्री है जहाँ पर हम सभी रिलीजन के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं, ठीक है। तो इंडिया जो एक सेकुलर रिपब्लिक है इसको एक कॉमन लॉ की ज़रूरत है। भाई जितने भी सिटीजन्स हैं उनके रिलीजन प्रैक्टिस को हटा दो, सभी लोगों के लिए एक प्रॉपर एक कॉमन लॉ होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड इंप्लीमेंट होता है तो कहीं ना कहीं क्या होगा, ये सेकुलरिज्म का भी एक सपोर्टिव वे में हमको देखने को मिलेगा। तीसरा जो लोगों का कहना है gender justice. Uniform civil code अगर इंप्लीमेंट होता है तो जितने भी पर्सनल लॉज हैं दोस्तों वो सब खत्म हो जाएंगे। किसी भी रिलीजन के जो पर्सनल लॉज हैं वो फॉलो नहीं किए जाएंगे और इससे यहाँ पर जो जेंडर बायसनेस है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। यानी कि सबसे बड़ी बात, कई बार कई सारे लॉज ऐसे हैं, कई सारे रिलीजन में आपको लॉज इस प्रकार से देखने को मिल जाएंगे जहाँ पर वेमेन को ज़्यादा वैल्यू नहीं है, मेन को ज़्यादा वैल्यू है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है ना, इस प्रकार का जो जेंडर बायसनेस है वो खत्म हो जाएगा। सबको यहाँ पर इक्वल और न्यूट्रल वे में ट्रीट किया जाएगा क्योंकि सबके लिए एक प्रॉपर लॉ होगा यूनिफॉर्म सिविल कोड। तो कुछ लोगों का कहना तो यह है कि भाई इसके ये फ़ायदे हो सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ लोगों का कहना यह है कि भाई इसमें समस्या हैं, चुनौतियाँ हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर। और सबसे बड़ी जो चुनौती है वो है कॉन्स्टिट्यूशनल हर्डल। क्या है कहना, सीधा सीधा लोगों का कहना है भाई आप यूनिफॉर्म सिविल कोड को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते जिनको ये यूसीसी पसंद नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, भारतीय संविधान को देखोगे तो आर्टिकल 25 क्या बोलता है? आर्टिकल 25 पहली चीज़ तो एक फंडामेंटल राइट, एक मौलिक अधिकार है सभी लोगों का। तो वो जो आर्टिकल 25 है वो यहाँ पर मांग करता है freedom to practice and propagate any religion. भाई आपके पास में छूट है बिल्कुल, आप यहाँ पर आपके पास में फ्रीडम है कि आप अपने किसी भी रिलीजन की प्रैक्टिस कर सकते हो, कोई सा भी रिलीजन फॉलो कर सकते हो, उसका प्रसार कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये आपको एक फंडामेंटल राइट मिलता है। लेकिन दूसरी तरफ दोस्तों बात आती है यूनिफॉर्म सिविल कोड की। यूनिफॉर्म सिविल कोड में यहाँ पर सारे रिलीजन, सारे रिलीजियस जो लॉज हैं उनको ख़त्म किया जा रहा है, सारे पर्सनल लॉज को ख़त्म किया जा रहा है। केवल यहाँ पर एक सिंपल कानून होगा सभी लोगों के लिए। तो लोगों का कहना यह है कि भाई आर्टिकल 25 से क्लैश हो रहा है कहीं ना कहीं यूनिफॉर्म सिविल कोड, समझ गए। तो यहाँ पर कुछ एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस दोनों यहाँ पे मैंने आपको बता दिए हैं। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल कुछ ज़्यादा काम का तो नहीं है, but GS paper number two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है।
कुछ नई नई चीज़ें हैं, जरा हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। तो इंडिया और यूरोपियन यूनियन, दोस्तों यूरोपियन यूनियन पता है ना क्या है? यूरोपियन यूनियन पूरा ग्रुप है जिसमें 27 देश आपको देखने को मिलता है, जिसको हम यूरोपियाई देश का नाम भी देते हैं। तो इंडिया और यूरोपियन यूनियन, इन सबने, इन दोनों, इस इस ग्रुप ने और भारत ने, दोनों ने मिलकर फोकस किया है कि हम जल्द से जल्द अपना जो डिफेंस और सिक्योरिटी के रिलेशन है उसको और ज़्यादा एक्सपैंड करेंगे और ज़्यादा बढ़ाएंगे। यूरोपियन यूनियन की जो पहली यहाँ पर इस प्रकार की जो चीज़ है वो हमको देखने को मिली है, भारत के साथ में ये रिलेशंस को मेंटेन करके हमारी जो संबंध है उसको ज़्यादा मजबूत यहाँ पर करना चाहते हैं और इंडिया भी चाहता है, ऑब्वियस बात है। और इसके लिए आपको पता होना चाहिए यूरोपियन यूनियन और भारत के बीच में इस प्रकार के जो एक्सरसाइज है, जो अभ्यास होता है, वो भी यहाँ पर कंडक्ट करे गए। ऑफिशियल्स ने यहाँ पर यह बोला है कि जो सिक्योरिटी कॉपरेशन है ये ज़रूरी भी है। भारत और यूरोपियन यूनियन दोनों मिलकर इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर में अपने आप को बहुत ज़्यादा मजबूत बना रहे हैं, उस रीजन को सिक्योर भी कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर आप देखोगे तो भारत में जैसे यूरोपियन यूनियन में कुछ कंट्रीज है जिसमें फ्रांस भी आ गया, इटली भी आ गया, तो फ्रांस और इटली के साथ में हम स्पेशल अभ्यास कंडक्ट कर रहे हैं, मैरीटाइम एक्सरसाइजेस कंडक्ट कर रहे हैं, जिससे हम समुद्र की सिक्योरिटी को बढ़ा सकते हैं। तो ये दोनों यानी कि यूरोपियन यूनियन और दूसरी तरफ इंडिया, इनके संबंध धीरे धीरे मजबूत हो रहे हैं। हमको ये जो संबंध है इसको एक अल्टीमेट लेवल पर लेकर जाना है। और अभी आपको पता होगा जो जी ट्वेंटी का समिट हुआ था भारत में, इस समिट के बाद में डिस्कशन ये हुआ था कि हम आईमैक कॉरिडोर बनाएंगे। आईमैक कॉरिडोर जो कि India Middle East Europe economic corridor होगा, जो कि भारत को यूरोप से जोड़ेगा। ठीक है, तो इससे भी क्या होगा, यूरोप के साथ में भारत की जो कनेक्टिविटी है वो तो इंप्रूव होगी, साथ ही साथ में रिलेशंस भी इंप्रूव होंगे। इतना ही नहीं दोस्तों, अभी 24 अक्टूबर की बात है, पिछले महीने भारत और यूरोपियन यूनियन दोनों ने मिलकर एक पहला जॉइंट नेवल एक्सरसाइज को कंडक्ट किया और वो जो जॉइंट नेवल एक्सरसाइज है वो गल्फ ऑफ गिनिया में किया गया था। भारत की साइड से जो भारत का इंडियन नेवल शिप सुमेधा है, ये दस्तक मारने वाला एक जहाज़ है, वो यहाँ पर गया था और इस जहाज़ के साथ साथ इटली के कुछ जहाज़ आए थे, फ्रांस के कुछ जहाज़ आए थे, इन सब ने मिलकर इस अभ्यास को कंडक्ट किया। तो एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि ये जो अभ्यास है वो कहाँ पे हुआ था अभी रिसेंटली, वो अभ्यास हुआ था गल्फ ऑफ गिनिया में। गल्फ ऑफ गिनिया कहाँ पर है, तो इस मैप को आप देख सकते हो। ये जो कंट्रीज़ आपको दिख रही हैं दोस्तों, गिनिया है ना, घाना, बेनिन, नाइजीरिया, ये सब अफ्रीकन कंट्री हैं, यानी ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जो दोस्तों यहाँ पर ये पर्टिकुलर रीजन है, इसके जस्ट पीछे यहाँ पर इस तरीके से गल्फ बनता है जिसको हम लोग गल्फ ऑफ गिनिया बोलते हैं। गल्फ ऑफ गिनिया के आसपास कई सारी कंट्रीज़ आपको नजर आती हैं, जैसे गैबॉन हो गया, कैमरून हो गया, नाइजीरिया हो गया, है ना, बेनिन हो गया, तोगो हो गया, घाना हो गया, लाइबेरिया हो गया, कॉट डे आइवर हो गया। तो इस प्रकार की कई सारी कंट्रीज़ आपको देखने को मिल जाती हैं जो कि गल्फ ऑफ गिनिया के साथ में बाउंड्री को शेयर करती हैं। ये ध्यान रखना, ये हमारा अफ्रीकन वाला कॉन्टिनेंट है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का जो वेस्टर्न वाला रीजन है, इस वेस्टर्न वाले रीजन के जस्ट किनारे गल्फ ऑफ गिनिया यहाँ पे आपको लोकेटेड देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो गल्फ ऑफ गिनिया के बारे में कुछ बेसिक चीज़ अगर पूछी जाती है तो आप यहाँ पर तैयार हो बताने के लिए, इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखना इसके बारे में। बाकी दोस्तों यहाँ पर I N S Sumedha के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, ये सब कुछ मैंने आपको लिखित में भी प्रोवाइड करवा दिया है। गल्फ ऑफ गिनिया जो है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट रीजन भी है, क्योंकि दोस्तों इस पर्टिकुलर रीजन में दुनिया का 35% पेट्रोलियम रिजर्व पेट्रोल का भंडार यहाँ पे पाया जाता है। आईएनएस सुमेधा क्या है? तो आईएनएस सुमेधा भारत का एक जहाज़ है, लड़ाकू जहाज़, जिसको हमने खुद से बनाया है और इस जहाज़ को भारत में भारत की नेवी को दिया गया था लगभग 7 मार्च 2014 में। ठीक है, तो इंडियन नेवी का यहाँ पर हिस्सा है ये। और इस जहाज़ का मेन मकसद क्या होता है, जो हमारी समुद्र है वहाँ पे दस्तक मारना, जो समुद्री लुटेरे होते हैं है ना, उनके खिलाफ यहाँ पर ऑपरेशंस चलाना, तो इस प्रकार के काम ये करता है। तो यही आईएनएस सुमेधा अभी पहुँचा था इस अभ्यास के अंदर में, और इस अभ्यास के माध्यम से यूरोप और भारत के जो रिलेशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होते हुए नजर आए। I hope दोस्तों आपको ये पर्टिकुलर जो आर्टिकल है वो अच्छी तरीके से क्लियर हो चुका है। कुछ बेसिक जानकारियाँ, स्पेशली प्लेसेस हैं जो कि एग्जाम में यहाँ पर पूछी जा सकती हैं। अगला आर्टिकल भी हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे भी हम लोग लोकेशन की बात कर रहे हैं। आपने दोस्तों डल झील के बारे में सुना होगा जो जम्मू एंड कश्मीर में है, बहुत ही खूबसूरत झील है। ये आप नज़ारा देख पाओगे, डल झील का ही नज़ारा है। लोग यहाँ पर बोट में घूमने भी जाते हैं, काफ़ी सारे जो टूरिस्ट है जम्मू कश्मीर जब जाते हैं ना, डल झील घूमने का सबका यहाँ पर एक बहुत बड़ा इच्छा होता है। डल झील लोग घूम के भी आते हैं। अभी रिसेंटली डल झील न्यूज़ में आया, क्यों? डल झील के अंदर जो इस प्रकार की नाव होती हैं, उन हाउस बोट्स में आग लग गई और उन हाउस बोट्स में आग लगने की वजह से तीन टूरिस्ट की जान जा चुकी है। तीन टूरिस्ट जो कि घूमने गए थे उनकी जान चली गई। इस वजह से दोस्तों यहाँ पर ये जो डल झील है वो न्यूज़ में बनी हुई है। तो न्यूज़ में बनी हुई है तो आपने क्या क्या पढ़ना है डल झील के बारे में, कुछ बेसिक चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना। एग्जामिनेशन में वहीं से क्वेश्चन बनेगा और कैसे बनेगा वो भी आपको मैं बताऊँगा, तो ध्यान से सुनते रहो। दो दोस्तों यहाँ पर डल झील जो है वो श्रीनगर के अंदर में आपको देखने को मिलेगी। जम्मू कश्मीर में स्पेशली यहाँ पर पांच बहुत इंपॉर्टेंट झील है, उनमें से डल झील भी एक बहुत ही ज़्यादा फेमस झील आपको नजर आएगी। डल क्या है, ये एक ऐसी लेक है जो श्रीनगर में, श्रीनगर का क्या है, श्रीनगर बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर का समर कैपिटल है, ध्यान रखना। अब जम्मू एंड कश्मीर का समर कैपिटल है श्रीनगर, वहीं पर ये डल झील है। ये जो झील आपको दोस्तों देखने को मिलती है ना, इसके कुछ अलग अलग नाम भी हैं। डल झील के अलावा इसको लेक ऑफ फ्लावर्स या jewel in the crown of Kashmir या श्रीनगर ज्वेल के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो आपसे अगर ये नाम भी पूछ लिया जाए तो ध्यान रखना, इसको हम लोग डल झील ही बोलते हैं। तो ये जो लोग है, लेक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स है कमर्शियल ऑपरेशंस के लिए, यानी कि यहाँ पे लोग मछलियाँ पकड़ते हैं तो मछुआरों का जीवन यहाँ पर चलता है, प्लस वाटर प्लांट हार्वेस्टिंग की जाती है, तो कई सारे लोगों का एक रोज़गार का ज़रिया है ये झील, है ना। ये बोट वाले आप देख पाओगे, लोगों को टूरिस्ट को घुमाते हैं, उनसे यहाँ पे अर्न करते हैं। प्लस डल झील में यहाँ पर एक फ्लोटिंग मार्केट भी लगता है, आपको पता होगा, है ना, जो नाव है उसमें यहाँ पे सारा मार्केट लगता है, सब्जियाँ वगैरह सब कुछ बेची जाती हैं। तो डल झील एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ इनकम यहाँ पे हमको देखने को मिल जाता है। तो आपसे इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। UPSC ने साल 2000 में इस प्रकार का एक क्वेश्चन पूछा। क्वेश्चन क्या है? Which one of the following lake form an international boundary between Tanzania and Uganda. इन चारों झीलों में से कौन सी एक ऐसी झील है जो कि तांजानिया युगांडा के बीच में बॉर्डर बनाती है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Lake Victoria.
तो लेक विक्टोरिया यहाँ पर एक इंटरनेशनल बाउंड्री का काम करती है। तो ऐसे ना मैंने आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया है, ऐसे कई सारे झीलों को लेकर बहुत सारे सवाल यहाँ पर UPSC इतिहास में पूछ चुका है। चलिए आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगला article GS paper number three environment के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या बात की जा रही है? तो दोस्तों यहाँ पर इंडियन साइंटिस्टों की एक टीम है, उन्होंने यहाँ पर एक प्रकार का नया बंदर मैकाओ की स्पीशी, मतलब मंकी वाली स्पीशी होती है ये, एक नए मैकाओ की स्पीशी को डिस्कवर किया। ये जो मैकाओ आपको दिख रहा है फोटो के अंदर में, यह है white cheeked macaque. White cheeked मतलब इसके सफ़ेद गाल कह सकते हो, है ना। तो सफ़ेद गाल वाला यहाँ पर बंदर आपको देखने को मिलेगा। ये अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों ढूंढा गया। अरुणाचल प्रदेश में दो जगह पर यह डिस्कवर किया गया। डिस्कवर करने के लिए पूरी की पूरी टीम लगी हुई थी। तो आज नहीं डिस्कवर हुआ है, बहुत पहले यहाँ पर इसको डिस्कवर कर लिया गया था। तो दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में डिस्कवर जब इन्होंने किया, इन लोगों ने, मुकेश ठाकुर, ललित कुमार शर्मा, अभिजीत घोष, है ना, ये सब लोग थे जो कि इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। इन्होंने यहाँ पर एक पेपर भी पब्लिश कर दिया इस वाइट चीक्ड मकाओ को लेकर कि भाई अरुणाचल प्रदेश में हमने डिस्कवर किया है। अब क्या होता है, चाइनीज़ गवर्नमेंट जो है इस बीच में टांग अड़ाती है। चाइनीज़ गवर्नमेंट ने यहाँ पर यह बोला कि जो अरुणाचल प्रदेश है ये तो चाइना का हिस्सा है। मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ, चाइना यहाँ पर हमेशा से बोलता हुआ आया है कि अरुणाचल प्रदेश चाइना का हिस्सा है, इंडिया का नहीं है। तो इनका कहना यहाँ पर यह है, यानी कि इन सारे के सारे जो ये रिसर्चर्स हैं इनके ऊपर फोर्स किया गया कि आपने जो ये पेपर पब्लिश किया है वाइट चिक्ड मकाओ को लेकर, ठीक है, यहाँ पे आप अरुणाचल प्रदेश मेंशन नहीं कर सकते या अरुणाचल प्रदेश को यहाँ पर इंडिया का हिस्सा आप नहीं दिखा सकते। तो इस चक्कर में यहाँ पर इनके ऊपर जोर डाला गया कि भाई आप इनको विड्रॉ करो, जो आपने पेपर पब्लिश किया इनको विड्रॉ करो। समझ गए? क्योंकि आपको पता है भारत और चाइना के बीच में लंबे समय से बॉर्डर पर विवाद चल ही रहा है, लंबे समय से डिस्प्यूट चल रहे हैं, और वो बॉर्डर पर विवाद जो है वो कहीं ना कहीं इनके रिलेशंस को बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि डिक्लाइन वे में लेकर आ चुका है। इंडियन साइंटिस्ट के ऊपर जोर दिया गया कि वो अपना जो पेपर उन्होंने पब्लिश किया था एक इंटरनेशनल लेवल पर, जिसमें यहाँ पर इन्होंने ये बताया था कि ये मकाओ अरुणाचल प्रदेश के अंदर में खोजे गए हैं, इंडिया में खोजे गए हैं। तो चाइना की साइड से यहाँ पर ये फोर्स आता है कि भाई यहाँ पर आप अरुणाचल प्रदेश को मेंशन नहीं कर सकते क्योंकि अरुणाचल प्रदेश तो चाइना का हिस्सा है, क्योंकि चाइना की हरकतें आपको लंबे समय से देखने को मिल जाती हैं इस तरीके की। तो यहाँ पे फिलहाल हम लोग यहाँ पर कोई गौर ही नहीं करते, अरुणाचल प्रदेश भारत का हिस्सा था, है और आगे भी रहेगा। चाइना को जो क्लेम करना है करने दो, इनकी आदत है शुरू से लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर ये तो पूरा मैटर चल रहा था, क्योंकि ये डिस्कवरी जो है आज नहीं, ये पहले भी हो चुकी है। तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा ये जो मकाओ है, वाइट चीक्ड मकाओ, थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कुछ बेसिक चीज़ें आपसे यहाँ पर पूछी जा सकती हैं, स्पेशली यहाँ पे आपसे इनके बारे में जैसे इनका कंजर्वेशन स्टेटस वगैरह होता है वो पूछ लिया जा सकता है। तो जो यहाँ पे हमारे साइंटिस्ट थे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, इन्होंने यहाँ पर इस प्रकार के नए मैमल की स्पीशी को खोजा है जिसका नाम है वाइट चीक्ड मकाओ। ये स्पीशी सबसे पहली बार चाइना में डिस्कवर की गई थी 2015 में। इसका एग्जिस्टेंस यहाँ पर इंडिया में उससे पहले नहीं दिखाई दिया था, बाद में यहाँ पर इंडिया में इसको ये डिस्कवर किया गया। तो इंडियन साइंटिस्ट ने यहाँ पर इसको डिस्कवर किया है, और ये कहाँ से डिस्कवर किया गया? अरुणाचल प्रदेश के अंदर में अंजॉ डिस्ट्रिक्ट के अंदर में ये पाया गया है।
वाइट चिक्ड मकाओ की क्या क्या यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं दोस्तों। तो जो वाइट चिक्ड मकाओ है इसके कई सारे यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे इसके गाल जो हैं वो सफ़ेद कलर के हैं, इसके जो बाल हैं वो काफ़ी लंबे हैं, काफ़ी मोटे बाल हैं, इसके गर्दन पर कई सारे बाल आपको देखने को मिल जाते हैं। इसकी जो पूंछ होती है वो बाकी सारे इन बंदरों की स्पीशी से ज़्यादा लंबी होती है। और मैं आपको बता दूं साउथ ईस्ट एशिया में ये लास्ट मैमल है जिसको डिस्कवर किया गया है। अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों इस प्रकार के मैकाओ की स्पीशी कई बार और भी पाई गई है। ये जो वाइट चीक्ड मकाओ है ये भी उन्हीं एरियाज़ में पाया जाता है जहाँ पे बाकी सारे मकाओ हमको देखने को मिलते हैं। ये जो वाइट चीक्ड मकाओ है इसके साथ साथ अरुणाचल प्रदेश में अरुणाचल मकाओ देखने को मिलेगा। कुछ और मकाओ की दूसरी स्पीशीज़ हैं, असामीज़ मकाओ है, रेसस मकाओ है, ये सब एक ही एरिया में रहने वाले सारे के सारे बंदर आपको देखने को मिलेंगे। पिछले कुछ समय पर इनको काफ़ी सारा थ्रेट फेस करने को मिला है, जैसे यहाँ पर इनकी आ, शिकार कर रहे हैं लोग, है ना, या फिर पेड़ों की कटाई हो रही है, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है, जंगलों में लगातार प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं। इस चक्कर में कहीं ना कहीं यहाँ पर इनकी संख्या या फिर कह सकते हो उनको काफ़ी परेशानी काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ी और इनकी संख्या भी पिछले कुछ समय पर कम हुई है। दूसरी बात, अब यहाँ पर इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो कंजर्वेशन स्टेटस आपने जान के रखना है। ये मैंने एक फ़ोटो के फॉर्म में आपको प्रोवाइड करवा दिया है दोस्तों। यहाँ पे बात ये की जा रही है आईयूसीएन के अंदर में 2021 में इस वाइट चिक्ड मकाओ को एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया था। बाद में आईयूसीएन रेड लिस्ट में इसको थ्रेटेंड स्पीशीज़ में कैटेगरी थ्रेटेंड स्पीशी की कैटेगरी में डाला गया। थ्रेटेंड बहुत ही ज़्यादा खतरे में, यहाँ पर खतरे के पास में आपको ये प्रजाति देखने को मिल जाती है। फिलहाल 2021 में ये आईयूसीएन के स्टेटस में एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया था। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में दोस्तों यहाँ पर इसको अभी तक इंक्लूड नहीं किया गया है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऐसा कानून है जो कि हमारे अलग अलग जानवरों की सुरक्षा की बात करता है, तो अभी तक यहाँ पर इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इंक्लूड नहीं किया गया है, तो ये भी आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। बाकी मैंने आपको बता दिया इस स्पीशी को मार दिया जाता है, जिस चक्कर में यहाँ पर इनकी जो प्रजातियाँ हैं वो कम होती चली जा रही हैं। कई बार इन इस स्पीशी का फूड के तौर पर यानी खाने के लिए लोग यूज़ कर लेते हैं या दवाइयों में यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं, तो इस चक्कर में यहाँ पर इनकी तस्करी, इनकी हंटिंग वगैरह भी होती रहती है। बाकी आते हैं आज के लास्ट आर्टिकल पर। आज का लास्ट आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये थोड़ा सा हमारा जनरल हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है, एक जनरल अवेयरनेस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, यानी कि आपको थोड़ा जागरूक करने के लिए थोड़ा बहुत यहाँ पे डिस्कशन किया गया है, क्योंकि आज संडे है। संडे में आपको पता है एडिटोरियल आते नहीं है। साइंस एंड टेक के पेज पर भी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, साइंस एंड टेक के पेज पर भी आपको इकलौता यही आर्टिकल मिलेगा। तो यहाँ पर जो डी बाला सुब्रमण्यन जी हैं ये बोलते हैं कि भाई देखो यहाँ पे जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं फंक्शनल फ्रूट्स के वो बहुत ज़्यादा हैं। फंक्शनल फूड दोस्तों क्या होता है? फंक्शनल फूड में आपके ड्राई फ्रूट्स हो गए, आलमंड्स हो गए, आलमंड्स में बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, इंपॉर्टेंट फैटी एसिड्स पाए जाते हैं, एसेंशियल मिनरल्स पाए जाते हैं। केवल आलमंड्स नहीं, कैश्यू नट्स यानी काजू, रेजन्स आपके किशमिश हो गए, वॉलनट्स हो गए, अखरोट, डेट्स हो गए यानी खजूर, एप्रिकॉट्स हो गए या पिस्ता हो गया। तो ये सारी चीज़ आप देख पा रहे हो, ये सारे के सारे ड्राई फ्रूट्स हैं दोस्तों। और इन ड्राई फ्रूट्स के अलावा कुछ वेट फ्रूट्स, वेट फ्रूट्स मतलब बनाना, ग्रेप्स, ऑरेंजेस, मैंगोज़, इन सभी यहाँ पर फ्रूट्स के हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हमको देखने को मिलते हैं। इन हेल्दी फूड्स को ही हम लोग फंक्शनल फूड्स बोलते हैं। लेकिन पता है इनको हम अपने डाइट में ऐड करना आज के समय पर छोड़ रहे हैं या ज़्यादा ऐड नहीं करते हैं, या फिर लोग सोचते हैं यार इतना महंगा, इतना बादाम इतना महंगा है और ख़रीदेंगे ख़त्म हो जाएगा तो कौन यहाँ पे दोबारा दोबारा ख़रीदेगा, क्योंकि लोग यहाँ पे ज़्यादा कंजम्पशन स्टार्ट कर देते हैं। आपने आलमंड्स परचेज़ करना है, ठीक है, आप आलमंड्स ले लो एक किलोग्राम, वो चलेगा बहुत लंबा। ऐसा नहीं है कि आपने चालीस पचास बादाम यहाँ पर जब मन किया तब खा लिया, ऐसा नहीं। एक सीक्वेंस वे में हर चीज़ आपको फ़ायदा पहुँचा सकती है। जैसे यहाँ पर आप थोड़े बहुत आलमंड्स यहाँ पे पाँच से दस आलमंड यहाँ पर डेली बेसिस पे खा सकते हो, क्योंकि आलमंड में आपको पता होगा डाइटरी फाइबर, विटामिन ई जो कि आपके स्किन के लिए बहुत अच्छा है, उसके बाद राइबोफ्लेविन हो गया, कुछ और मिनरल्स हो गए जो कि आपकी ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपकी मेमोरी पावर को इंक्रीज़ करने के लिए, आपके मेमोरी रिटेंशन पावर को इंक्रीज़ करने के लिए काम करता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं। प्लस खाने में जैसे ओट्स हो गया, बाजरा हो गया, रागी, जोवर हो गया, सोया प्रोटीन हो गया, इनका हम यूज़ कर सकते हैं। ये भी इनकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी बहुत अच्छी है और इनमें भी बहुत सारे प्रकार के जो हेल्दी न्यूट्रिएंट्स हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं। और आज के समय पर ये हेल्दी न्यूट्रिएंट्स की हमें अति आवश्यक ज़रूरत है, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हम लोगों की जो हेल्थ है वो पहले के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा डिग्रेड हुई है। तो दोस्तों यहाँ पर एक हेल्दी डाइट क्या हो सकती है, चलो आज मैं आपको हेल्दी डाइट के बारे में बताता हूँ। यहाँ पे जो राइटर साहब हैं ये बोलते हैं हेल्दी डाइट का मतलब केवल ये नहीं है दाल चावल रोटी ये, ये खा लिया, ये केवल हेल्दी डाइट नहीं है, ये तो आप यहाँ पर डेली खा ही रहे हो। लेकिन अगर हेल्दी डाइट की बात करेंगे तो उसमें आपके मिलेट्स आ जाते हैं। मिलेट्स जैसे मैंने आपको बताया, आपका बाजरा, रागी, जोवर, ये सारी चीज़ें, इनमें थोड़े से ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स है दोस्तों। और जब भी हम लोग करी वगैरह बनाते हैं, सब्ज़ी बनाते हैं वेजिटेबल का इस्तेमाल करके, तो उसमें हमें हल्दी यूज़ करनी है प्रॉपर तरीके से। और हम लोग पता है एक छोटी सी चीज़ छोड़ देते हैं, सिनेमन। सिनेमन को शायद दालचीनी का पाउडर बोलते हैं। दालचीनी पाउडर यहाँ पर इतना ज़्यादा हम इसको गौर नहीं करते, लेकिन पता है ये आपके हार्ट हेल्थ के लिए, कार्डियोवास्कुलर हेल्थ के लिए, इवन ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। इवन ये भी बोला जाता है जो दालचीनी का पाउडर होता है उसको अगर आप लोग एक बहुत लंबी स्मेल खींच लो तो उससे भी ब्रेन पावर इंक्रीज़ होती है। बहुत सारी चीज़ें ऐसे रिसर्च में पब्लिश हो चुकी हैं। अदरक, लहसुन, अब कई सारे लोग होंगे लहसुन नहीं खाते हैं, लहसुन खाते भी हैं, जिंजर हो गया, गार्लिक हो गया, ये सारी चीज़ें हैं। घी हो गया स्पेशली, कहेंगे घी घी कौन खाता है यार, है ना। आप खा सकते हो, आप एक चम्मच दो चम्मच घी खा सकते हो, उतना ही आप वर्कआउट भी करोगे, सब मेंटेन हो जाएगा। और वो तो आपको और ज़्यादा बेनिफिट्स प्रोवाइड करवाएगा जब आप घी खा के वर्कआउट करोगे, तो घी भी खाओगे वर्कआउट भी करोगे तो उसके बेनिफिट्स अल्टीमेट लेवल पर होंगे। और इन सब चीज़ों को भी हटा दो, एक छोटी सी चीज़ और हम ऐड कर सकते हैं, वो दही। दही को हम बहुत कम लोग ऐड करते हैं या नहीं करते हैं, सोचते हैं यहाँ पर ठंड में दही खाएंगे तो बीमार पड़ जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, ठीक है। जो दही है इसके अंदर में कई सारे प्रकार के जो एंटीऑक्सीडेंट है वो भी देखने को मिलते हैं। और इन सब चीज़ों को भी हटाओ, लोग चाय पी रहे हैं, है ना, चाय बहुत ज़्यादा पी रहे हैं चीनी वाली, चाय से ज़्यादा बेनिफिशियल आपको कॉफ़ी देखने को मिल जाएगी। आप कॉफ़ी के कप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, कॉफ़ी पी सकते हो, कॉफ़ी में ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होता है। या ब्लैक कॉफ़ी स्पेशली अगर पी लिया तो उसके तो अनलिमिटेड बेनिफिट्स हैं। ब्लैक कॉफ़ी यानी कि केवल आपने पानी गर्म किया, एक चम्मच कॉफ़ी डाली, घुमाया और उसके बाद में थोड़ा ठंडा करके पी लिया।
तो ये आप देख पाओगे। तो ये कुछ बेनिफिशियल चीज़ें हैं जो दोस्तों हम ऐड कर सकते हैं। तो ये वेजिटेरियन में ऐड कर दिया गया। अब कई सारी यहाँ पर दोस्तों नॉन वेजिटेरियन भी हो सकते हैं। नॉन वेजिटेरियन में आप एग्स ऐड कर सकते हो, फिश हो गया, चिकन हो गया, मटन हो गया। ये अलग प्रकार के मिनरल्स और फैट एसिड्स यहाँ पर आपको देते हैं, हेल्दी फैट्स प्रोवाइड करवाते हैं, ये यहाँ पर राइटर ने मेंशन किया है। तो नॉन वेजिटेरियन के लिए ये आइटम्स है, बट वेजिटेरियन में आपको वेरियस चीज़ें मिल जाती हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हो। आपका एक हेल्दी मील, आपका एक हेल्दी डाइट डेली बेसिस पे मेंटेन हो सकता है। खासकर जो पढ़ाई कर रहे हैं स्टूडेंट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं, उनके लिए उनका एक हेल्दी डाइट होना और ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। समझ गए? चलिए आते हैं प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर और देखते हैं फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। यहाँ पे आपसे पूछा गया चार जानवरों के नाम है, बताओ इन चारों में से कौन सा जानवर नेचुरली पाया जाता है भारत में। अब चीता तो नेचुरली पाया नहीं जाता भाई, चीता ऑलरेडी खत्म हो चुका है, कई सालों पहले यहाँ पर ख़त्म हो चुका है, तो चीता की तो खानी खत्म हो चुकी है, अब ये पाया नहीं जाता। बाकी तीन हमको देखने को मिलेंगे, तो मतलब सेकंड वाला ऑप्शन खत्म हो जाता है। अब सेकंड वाला ऑप्शन खत्म करना है तो फर्स्ट में भी सेकंड है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, तो ये तीन तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए, खत्म हो गए, और बचता है हमारा केवल बी वाला, यानी वन थ्री एंड फोर ओनली। ये तीनों जानवर यहाँ पर नेचुरली इंडिया में देखने को मिलेंगे। अगर दोस्तों यही क्वेश्चन 2023 में पूछ लिया जाता ना तो ऑप्शन चेंज हो जाते हैं। बता इसमें ऑप्शन ये पूछा जाता कितने सही हैं, कितने पाए जाते हैं, तब वहाँ पे गड़बड़ी हो जाती दोस्तों। फिलहाल ये पुराना क्वेश्चन है तो यहाँ पर ऑप्शंस इस तरीके से उस समय पर दिए जाते थे। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही उत्तर आपको देखने को मिल जाता है। नाउ इसी के साथ मैं चलो करता हूँ हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you, जय हिंद। और साथ ही साथ में शुभ दीपावली फिर से सभी लोगों को। अपना फेस्टिवल सेलिब्रेट करो अच्छे से और सेफ्टी के साथ में, फैमिली के साथ में। और दूसरी बात, स्ट्रेस थोड़ा सा यार रिलीज़ करो। काफ़ी सारे लोग एस्पिरेंट ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में प्रिपरेशन कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं क्लियरली, इस दौर से मैं गुजर चुका हूँ। स्ट्रेस में प्रिपरेशन आपको कभी भी हेल्प नहीं करेगी। आपको थोड़ा सा अपने आप को स्ट्रेस से रिमूव करना पड़ेगा। आपका जो स्ट्रेस है उसको आप हटा सकते हो, थोड़ा मेडिटेशन करके काम किया जा सकता है। अब ये मेडिटेशन आपको बहुत हेल्प कर सकता है, क्योंकि काफ़ी से लोग पूछेंगे भाई सोल्यूशन क्या है स्ट्रेस हटाने का, तो वो एकमात्र मेडिटेशन है। आप अगर स्टार्टिंग में 10 मिनट से मेडिटेशन स्टार्ट भी करते हो, पहले मैं कहूँगा एक महीना डेढ़ महीना 10 मिनट करते रहो मेडिटेशन, थोड़े दिनों बाद आदत पड़ जाएगी। फिर उसके बाद में उसको 15 मिनट कर देना, फिर उसके बाद 20 मिनट, फिर उसके बाद 25 मिनट, बस बहुत है इतना। अगर आप डेली मेडिटेट कर रहे हो भाई, जो कंसंट्रेशन लेवल होगा ना वो इतना ज़्यादा अल्टीमेट लेवल पर होगा, आप भी हैरान हो जाओगे यार कि हाँ मुझे और किसी चीज़ की कुछ नहीं पड़ी, बस मैं जहाँ पर अब मैं मन लगा मेरा, अब यहीं पे मैं सारा काम करूँगा। समझ गए ना? मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।